हे प्रभु मेरी ये बेंती है अरदास है तैथों बिना सब मिथे है तैथों बिना सब कूड है तो ही सच है बाकी सब कूड है जो हुन है ते बात दिछ नहीं जो सवेरे नहीं ते शामनो है जो शामनो है ते सवेरे नहीं उन्हों कूड केंदे नहीं उन्हों मिथेया केंदे उनुन जूट पेंदे रहें सचते सदीवी है पर संसार सदीवी नहीं इगलवक्री है कि संसार नू निरंकार दी चाया आख है पर जैसे द्रखत दी चाया बदल दिये ढल दिये हूँ बव संसार बदल दये ढल दये लेकन सच अपनी थांते अटल है काइन है द्रखत दे अपनी थांते खड़ा है चाया ढल दिये बण दिये खत्म होँ दिये हूँ बव संसार बण दये ढल दये खत्म होँ दये पर निरंकार नेचल है सहिब केनने ए अकाल पुर्ख तैथो बिना सब कुछ कूड है तो सब कुछ बेच जो कुछ खास जिकर करन जोग है सहिब श्री गुर्णान के देवजी महराज ने उस दा बकैदा जिकर कीता है कूड राजा कूड परजा कूड सब संसार संसार देच सब तो बड़ी हस्ती हुकमरान है राजा है उही चर्चादा पातर बनदा है उही मनुक्दी जवानते ज़यदा होनदा है मनुख दे विचारां देच भी राजा ही चाया रहेंदा है प्राचीन समेतों ऐसा ही चले आ रहे है कि मनुख की जहन देच मनुख की गुफत गूदेच राजा ही मौजूद रहेंदा है जो हुकमरान होंदा है उदी ही चर्चा जो हुकमरान है उदी सोचनी उन्जे ते ए व्यापक सोचनी है ते व्यापक कतनी है लेकन सड़े देश देच बहुत ज़्याद है जित्थे भी दस पंच बंदे बैठे हुन उत्थे चर्चा राजनीती दी हुकमराना दी गुफ्तगू एही सोचनी एही किसे थावी बैठके कोई मैफिल सजे चर्चा किसे न किसे हुकमरान दी चल पैगी दुनिया भर दे अखबार ते दुनिया भर दे होर परसारन दे जड़े सादन ने ओ करीबन करीबन राजे दे ही चर्चा कर देने हुकमरान दे ही चर्चा कर देने ते मनुख एही कुछ सुचना चांदा है ते मनुख एही कुछ सोचना चांदा है पर साहिव के निन कूड राजा, राजा वी जोट है, मिठे आए, जो आज है ते काल नहीं है, उन्हों किस तरह राजा मनी है के निन धार्मित लोगा ने राजा शबत दिता ते प्रमात्मानों सी, लेकन बाद देच व्यक्तिया नाल जूड़ गया जो संसारदा मालक है, सच्चा मालक है, राजा ते उन्हों आखिया गया, बाद देच जो मुलकंदे वक्ति आरजी मालक बन बैठे, उन्हा देनालवी ए राजा लकव जुड़ या, पगत कबीर के ने को हर समान नहीं राजा, ए भूपत सब दिवस्चार के जूठे करत दिव राजा, हरी समान और कोई राजा नहीं है, वो व्याक्त है, और उस दी मलकियत है, वो ऐसा नहीं कि आज है कि कल नहीं होगेगा, उस राजे नालशबद जोड़िया गया, अकाल, समें तो परे है, असी समें दे विच्च हां, परजा ते राजा समें दे विच्चने, और गोबिन सिंग जी महाराज ने आपनू राजा ते महाराजा करके आखे, राजन के राजा, महाराजन के महाराज, ऐसो राज छोड़ और दूजा कौन दे आई है, ये प्रभू, ऐसे महाराजे नू छड़के, ऐसे राजे नू छड़के, मैं होर किड़े राजे दा चिंतन क और किड़े हुकमरान देनाल जुडा तो ओ अकाल पुरुख राजा है रजय ओया त्रिपत लेकन ए लकब जुड़ गया उन्हा व्यक्तिया देनाल जो व्यक्ति तौर थे और आरजी तौर थे कुछ समय लई किसे थान दे किसे मुलक दे किसे शेहर के मालक बने सैवकने कूड राजा राजा जूट है मिथे है आज है कल नहीं इतिछाया है वजूद नहीं ते कूड परजा सिर्फ ऐसा ही नहीं के राजे दा राजा होना कूड है परजा दा परजा होना भी कूड है जैसे बालक खेल खेल देने बादशादी वजीर बनदाय इक मुझरम बनदाय बकी परजा बनदीे बालक दा खेल बालक दी ओ लीला अकीकत देच ए सारी लीला ही चल दी मनुकी तल दी और बहुगोर मुदाला करिये कि शरीरिक ताउरते मनुख वड़ा हो जानदा है बौधक ताउरते ते बच्चे दा बच्चा ही रहनदा है ओधी सोचनी ओही बनी रहनदी है फरक सर्फ इतना है कि जद छोटा सी तो खिड़ोने छोटे सन छोटी सैकल सी छोटा रेडियो सी छोटा जियां खिड़ोने वाला टीवी सी छोटी जियां मोटर कार खिड़ोने वाले सी उस मोटर कार नल खेड रहे है उस गड़ी नल खेड रहे है उस साइकल नल खेड रहे है पर हुन वड़ा हो गया है तो साइकल वड़ी चाही दिया रेडियो वड़ा चाहिए रहे उन मोटर कार वड़ी चाहिए रहे घरस के हैं खिड़ाओने पहले छोटे हैं खिड़ाओने आनल खेड़दा सी उन वड़ा हो गया है वड़े खिड़ाओने आनल खेड़ रहे है खिड़ाओने दी खेड ओई है बच्पना ओई है भामे शरीर बजर्ग हो गहे शायद इस ही वास्ते ईरान बे परसिद सूफी फ़कीर ने किसे वक्त किया से बजर्गी बाएकलस्ट नके बासाग अवंगरी बादिलस्ट नके बामाग बजर्गी अकल तो है उमर तो नहीं और अमेरी दिल तो है माल सबाब तो नहीं इदे कुल धन कितना है इदे कुल संपदा कितनी है इदे कुल संपदा कितनी है इदे अमेरी दे माप डंद नहीं है ए अमेरी दे नापतोल नहीं है अमेरी दा नापतोल है कि दा दिल किनना कवड़ा है धन संपदा बहुत बड़ी होगे दिल बहुत छोटा होगे उस धन संपदा नो ना खुद वर्त सकेगा ना दूजे नो वर्त नो देगा ना खुद सुख हासल कर सकेगा ते ना उस दी धन सम्पता दो किसे दूसरे ने सुख हासल करना है उते सिम्मल रुख दी तरह होएगा ना पंचियान उटिकाना फुल भी किसे कम दे नहीं फल भी किसे कम दे नहीं और छाया भी नहीं तो सैवकिन ने ए राजा होना कूड है मिथे है पर परजा होना भी कूड है मिथे है कौण राजा है कौण परजा है सब सुपने दी खेड सब सुपने दी लीला सब मिथे है परजा अज है कल नहीं राजा अज है कल नहीं जो अज है ते कल नहीं होते कूड है जो सवेरे है ते शाम नहीं उते मित्य है कूड राजा कूड बरजा कूड सब संसार सारे दा सारा संसार जो इना अक्षा नाल असीवेख रहां सैव के दिन कूड है इते चाया है इते मित्य है धर्म दी मूल सादना एई है के संसार मित्या दिखाई देवे निरंकार सच दिखाई देवे पदारत मित्या दिखाई देवे प्रमात्मा सच दिखाई देवे जगत मिथेया दिखाई देवे करता सच दिखाई देवे लेकिन संसारी इस तो उल्ट जीनद है जो प्रवात्मा है ये मिथेया दिखाई देनद है जो जगत है ये सच दिखाई देनद है पदारत सच दिखाई देनद है जो निरंकार है उते मिथेया फिजूल है, कूड है पर ए जो संसार है ए सच है जीवन दे ए दो ढंगने संसार नो सच करके मनना ते जीवना या निरंकार नो सच करके मनना ते जीवना जीवन दे ए दोई टांगने या संसार नू मिथेया समझना ते जीवना या निरंकार नू ही मिथेया समझना ते जीवना वैसे पृत्वी दे दे उना लोगां दी गिंती हमेशा ज्यादा रहीगे जिनाने प्रमात्मानू मिथेया जाने है फिजूल जाने है जिनाने निरंकार मों मिथेया जाने है और संसार मों सच जाने है पंजाबी दाते एक आम महावर है ए जग मिठा अगला किन लिठा बस एही जगत सब कुछ है क्योंकि दिखाई दे रहे हैं और एह है ओ प्रमात्मा पता नहीं है या नहीं तो साहज़ शिर्डि अनुक दिवजी मारज के नहीं जित्धे तक एह सारा जगत दिखाई दे रहे हैं कूड है मिठे है कूड मंडप कूड माडि कूड बैसन हार सोने सोने चंदोई शामियने तानने और एह खुबसूरत महल माड़ियां ते इना महल माडियां देच रेन वाले बैसन वाले साहिव के दिन सब कूर है सब में थे ए ए माडियां आज हैं कल ने ए शामियाने तने हुए आज हैं कल ने और इना देच रेन वाले आज हैं ते कल ने इस वास्ते कुछ धारम के पुर्शाने थे समुच्चे समसार नो एक धरमशालाई कह दिता है मसाफर खाना कह दिता है मसाफर खाने देच जैसे मसाफर आउं देने जाउं देने सदीवी कोई ने टिकदा सराय है यह जगत आउना जाउना इस देच बने हो रहे है रोज नमे जीव आ रहे ने है रोज पुराणे रुकसत हो रहे ने है मुसाफर खाना है कोई इस मुसाफर खानेच असी साल रहेंदा है कोई साथ साल रहेंदा है कोई चाली साल रहेंदा है कोई चाली दिन रहेंदा है रुकसत होंदा है और नमें होंदे है ए आवा जाई इस मुसाफर खानेच रोज जारी है नेनों देखते ए जग जाई देख देया इना अक्षा देनाल लेकिन फिर भी एक गल भुलान देया और यकीन कर देया संसार सच है निरंकार जोट है साइबकन नहीं ए महल माडियां जूटने ए मंडब ए शामयाने ए चंधोय तनय जूटने इना दिछ बैठन वाले ओभी मिथेयाने ओभी जूट है कूड सोयना, कूड रुपा, कूड पैनन हार सोयना जिदी चमक, दमक, आद काल तो मनुखन अपनी तरफ खिच दी रही है दरसल कंचंदा ही बहुत गैरे तल दिच मनुखते प्रभावरे है मनुखदी लंबी चोड़ी भटकना कंचन करके ही है, सोयने करके है साहिवकेंदने ये सोना ये भी जूट है, ये भी मिथे है ये दी चमक भी सदी भी नहीं रेंदी और ये भी गल जाएगा, ढल जाएगा, आज है करने इस सोने दे गैने, कूड ने, जूट ने, और चांदी ये भी जूट है ते चांदी दे सोने दे जड़े गैने पाणवाले ने, सैब करने ओवी कूड है, कूड पैननहार पैननहार भी आज है ते कल नहीं दरसल मनुख दे अंदर आद कालतों ये भाव बने हैं, कि मैं सुन्दर दिखाई देवां, ते लोकी मैनू सुन्दर मनन इस वास्ते हार शिंगार दा इत्थो जनम होया है लेकिन ये मनुख दे अंदर हीन भाव है इसने अपने आपनों करूप क्यों मैसूस की था दरसल करूप ता ते अंदर सी, शिंगार इसने बार की था मलन ता ते अंदर सी, सफाई इसने बार की थी पैडा पन ते अंदर सी, स्वारिया शिंगारिया इसने बार एक आलम दा केन हैं हजारा राइशें सदकें हैं उसकी सादा वाजी पर नहीं मौताज जेवर इल्म अकल ने जिसको सवारा है जिनू ग्यान ने जिनू इल्म ने समारे है शिंगारे है उन्हों किसे हूर शिंगार दी लोडने उन्हों किसे होर गैने याँ दी लोड़ने पुर्शन आलों एहीन भाव ज्यादा नारी दी अंदर है इस वास्ते उस दा बहुत सारा समा ते उस दा बहुत सारा धन उदी बहुत सारी शक्ती हार शिंगार देच ही बतीत हो जांदी है कदी बहौर जात मारी है मौर कितना खुबसूरत है हनस कितना खुबसूरत है मचलियां दोते कितनी सोनी चित्र कारी है जंगली जानवर पशो कितनी सोनी ढंगनल अकाल पुरुखने उन्हानू समारे है शिंगारे है दरसल इस तरह दा स्वपन अकाल पुरुख ने मनुखनों भी देता है लेकिन ओ अंधरूनी है महान है उदी तरफ इसने कदी जात नहीं मारी उस दी तरफ इसने कदी देखे है नहीं एस वास्तेश दा समा इदी शक्ती बार देश अपन देच नश्टों दी रही है तो सैवकन ने ए सोना ए चांदी और सोने ते चांदी दे बने होए ए गैने और इना नो पैनन वाले सैवकन सब कूड है सब में थे कूड कायां, कूड कपड, कूड रूप अपार ए जो अपार रूप है अतियन्त सुन्दरता है, काया दी और खास करके कप्ड़घे नाल होर सुआमनी है होर सुन्दर है सैब कने काया भी कूड, कप्ड़घे भी कूड और एज़डी अपार सुंदरता है एवी मित्य है देखनेयां देखनेयां मनुक दाजोबन ढल जाना है देखनेयां देखनेयां मनुक अपने अखनाली वेखलेंदा है सुंदरता मेरी नश्ट हो गई ओ तिखे नैन नहीं रहे है वो सुराही जैसी गर्दन नहीं रहे वो मरिग नैन नहीं रहे सहजे सहजे इंद्रियां दी चमक दमक रुकसत हो रही है लेकिन रुकसत हो रही है मुनुक फिर भी नहीं मनदा पूरन ताउरते यकीन फिर भी नहीं आउंदा कि सारे दसारा जीवन ही रुक्सत हो जाएगा यत ढल दी यो इछाया है और ढल जाएगी मुनो किसनो सदेवी मन लेंदा है अमर मन लेंदा है केंदेने भगत कबीर जी दे डेरे एक ऐसी पनहारी सी जो सारा दिन आय होए यतरुआनों भगत जनानों पानी पिलांदी सी तन दते खदर दालिवास लेकिन ओवी लीरा लीरा चीतरे बिलकुल भगत कबीर जी दे चेले एक दिन गंगा तटतो होके आये उस दिन सिकंदर लोधी दी बेगम हिंदू यातरुआनों वेखन लई गंगा दे तटते आयी सी सजे आया रत और हार शिंगार नल समारी होई ए बेगम बड़ा कीमती उस दा लिवास चेले वेख दिन ते दंग रह गए इतना कीमती लिवास लिवास दे चेही हीरे जड़तने मुती जड़तने नीलम पन्ने जड़तने मखमली लिवास कबीर दे चेले कबीर को आके गिला कर देने कि ईशवर बेन साफियां कर दाए जो सारा दिन पाणी पिलां दिये लोकांदी प्यास मिटां दिये आय होई यातरुआन दा हर तरीके नल ख्याल रख दिये और जो सारा दिन भजन कर दिये भावना नाल उदे कपड़े लीना लीना और खद्ड़ दे जो पतानी खुदादा ना लें दी वी है के नहीं उदे कपड़े इतने कीम दी उस दा लिबास अतियंत सुन्दर उस वक्त कबीर केंदे नहीं इजो पाणी पिलां दी है इजो सारा दिन सत नाम दी धुन दे चलीन रहें दी है इदे कपड़े कीम दीने महान ने चेले केंदे ने जड़े कपड़े असी देखे ने ज़े किदरे तुसी देख दे तक के उठते वाकई एक अपड़े महान ए रूप महान है उत्थे भगत कबीर दो सलोक उचारन कर देने जो गुरुगर्ण सावजी महराज दिछ दर्जने कबीर हैंगे बाहन सघन घन छत्र पती की नार तासो पटन तर नाम पुजे हर जन की पनिहार मैं मनदा उस बेगम दे घर देच हाथी ने गोडे ने कंचन है सोना चंदी है बहुत सुंदर महल ने और उदे कपड़े मखमली ने लेकन मैं फिर भी कहना तासो पटन तर नाम पुजे हर जन की पनिहार ये हरी दे जना दी जड़ी पनिहारी है जो सारा दिन पाणी पिलां दी हरी दे जना नो भगता नो ये दे कपड़े आं दे सामने उस बेगम दे कपड़े तुछने कुछ भी नहीं इन्हा कपड़े आना उना दा की मुकाबला ये कपड़े महानों ने तह चेले सारे बोल पहे बगद जी वो मखमली लिबास है उदेश हीरे ते मोती जड़त ने उस वक्वेर समझा देने वे गल सुनो कभीर निर्पनारी क्यों निंदी है क्यों हर चेरी को मान मैं राजे दी इस तरी दी निंदा क्यों कीती हरी दी उजड़ी चेरी है उजड़ी पनहारी है मैं उसनों इतना वड़ा मान कें उदेता है के बेगम इस पनहारी दे चर्णा दी खाक भी नहीं उदे कपड़े यदे कपड़े यदे सामने तुछ ने उदा रूप यदे सामने कुछ भी नहीं कवीर निर्पनारी क्यों निंदी है क्यों हर चेरी को मान ओ मांग सवारे विखे को ए से मरे हरी नाम इदे फटे पुराने कपड़ेयां देच हरी वस्त है हरी दा चिंतन है हरी दा सिम्रन है उदे मखमली लिबास देच संसारिक वाशना माने जिडा लिबास कामनार वधावे मैं उस दी महमा नहीं गाइन कर सकता मैं ते उस लिबास दी महमा करांगा जेदि चो राम दी धुन निकले जेदि प्रभू दी धुन निकले साहिब श्री गुरुनानक देवजी महाराजदा भी प्रमान है बाबा हुर पेहनन खुशी खुवार जित पैदे तन पीड़िये मन में चले विकार ओ पेहना ते खजल खुवारिये जिदे नलवाशना वद दे कुछ ऐसा खाना भी है जिदे नलवाशना वद दिये इस वास्ते गुर्मत केंदी है ऐसा खाओ जिदे नलवाशना सीमा देच रहे ऐसा पैनो जिदे नलकामना सीमा दरवे तो पगद कभीर के इनने निर्प नारी क्यों निंदी है मैं इतनी बड़ी नारी बेगम दिनिंदा क्यों कर चटी उन्हों क्यों छुटे आया कभीर निर्प नारी क्यों निंदी है क्यों हर चेरी को मान वो मांग सवारे विखे को एस सिमरे हरी नाम तो साहिव श्री गुर्णानिक देव जी माराज अज दे स्पावन पवित्र स्लोक देच फ्रमान पे कर देने एक कपड एसंद्र काया एSi अपार रूप सब में थे जो थे कूर काया कूर कपड कूर रूप अपार कूर मीया कूर बेबी खप होई खार रिष्टे नै फल मूल रिष्टा है मीया बेबी दा इस तो इधियां पुत्तर इस तो ही अगां लंबा चोड़ा प्रवार और एही अगां चलके दादी दादा गरस के ए मूल रिष्टा है संसार दा जिदे नाल संसार फैल दाए तो माराज केंदने ए मियां ए बीवी ए पती ए पतनी ए रिष्टे वी जूट है भगत कवीर दा एक बड़ा संदर शबद है गुरुगर्ण साब जी महाराई देच केंदने खड़ी देच बैठके कपड़ा बुन रहे सन ते लोही किदरे भोजन ले आई ते खड़ी ते बैठें बैठें भोजन चकन लगवे किसे तारकक ने तरक कर दिती वे जिस बंदे नूँ सुची थां ते बैठके भोजन चकन दी जाच ने ओ रबनल की जुड़ेगा ते रबदी की गल करेगा कवीर उते केंदने कहो पंड़ते सुचा कहुन थां जहां बैस हो भोजन खां तुमेनों दस सुची जगा केड़ी है जिते बैठके मैं भोजन चकन जिते बैठके मैं परशाद चकन माता जूटी पिता भी जूटा जूटे ही फल लागे आवें जूटें जाएं भी जूटें जूटें मरें अब आगे कहुपंडत सुचा कवन थां जहां बैस हो भोजन खां जहबा जूटी बोलत जूटा करन नेत सब जूटें इंद्री की जूट उतरस नाईं ब्रम अगन के लूटें जबान जूटी है मिथया बोल रही है अखा जूटियाने मिथया वेकरियाने कन जूटें ने मिथया सुन रहेने पैर जूटें ने मिथया मारत पे चल रहेने हाथ जूटें ने मिथया करम कर रहेने सब कुछ ते मिथया सब कुछ ते जूटें जहबा जूटी बोलत जूट करन नेत्र सब जूठे इंद्री की जूठ उत्रस नाहीं ब्रह्म अगन के लूटे और अगां चलके भगत कवीर के इन्देने कि जिस तुसी आखो गोबर लेपा करिये जाडूब आरी देए ते जगा पवित्रों जांदियों पर गंगा जली छिट किये ता आप के इन्देने गोबर जूठा चौका जूठा जूठी दीनी कारा कहो कबीर ते इनर सूचे साची परी विचारा ओही सुचे ने ओही पवित्र ने जिना देकुल सच दी विचार है जो सचनू सोच देने सचनू बोल देने सचनू सुन देने सचनू वेख देने सचनल जुड़ देने बस वो ही सुच्चे ने, वो ही पावन ने, वो ही महान ने, तो साहब थे के इनने, कूड मिया, कूड बीबी, खप होए खार, ए, बीवी दा बीवी होना, ते मिया दा मिया होना, पुर्ष दा पुर्ष होना, नारी दा नारी होना, और ये रिष्टे पती पतनी दे साहिब के ने चूटे ने एवे खप के खवार हों दे आखर खवारी हों दे आखर खवारी हों दे आज तक बंदे नो सवाए खवारी थे और लबेई किये तो साहिब के ने कूड मिया कूड बीबी खप होए खार कूड़ कूड़े नेहों लगगा विसरिया करतार जूटे दा जूटे नाली प्यार बजेया इस जूटे नू जूट ही चंगा लगएा इस कूड़े नू कूड ही चंगा लगएा ते भुल गया ओ करतार जो सच है जो सदीवी है जो हमेशा है केंदने सजाती मेल होंदा, कूड़ दा कूड़ नाली जा मेल होंदा, सच दा सच नाली ही मेल होंदा, तो माराज केंदने कूड़ कूड़े नेहों लगा, इस कूड़े दा कूड़े नाली ही नेहों जाके लग गया, एक कूड़ा कूड़े नाली ही जाके जुड़या, पे व जगत चलाए मान है, किसनल दोस्ती करेंगा, किसनल रिष्टा जो है जोडेंगा, सब कुछ ते जा रहे है, जिस सब कुछ जा रहे है, तो तेरी दोस्ती भी जाएगी, तेरी मितरता भी जाएगी, कूड मिठा, कूड माक्यो, कूड डोबे पूर, पर कूड ते जीवानों शे नानक वकाने बेनती तुद्बाज कूड़ों कूड़ सद्गुर्देवजी महराज फ्रमाने कर दने है प्रभु मेरी ये बेंती है मेरी ये जोदरिये के तेथों बिना सब जूट है तेथों बिना सब कूड है तुही सच है और जो तेरे मारव के चले वही सचयार होए जो तेरे नल जुड़े वही सचयार होए जो संसार नल जुड़े उते कुड़ियार हो गए जितना कोई संसारी उतना कुड़ियार है और जितना कोई करतारी है उतना ही सचे आरह है ईश्वर नाल जुड़ना दरसल सच होने संसार नाल जुड़ना कूड होने ते कूड़ दावी अपना प्रभाव है चुंके एकूर उस सच दी छाया है तो सच महान है उदी छाया भी अपना प्रभाव पांदी है उदी छाया दे भी अपनी शक्ती है महा माई तांकी है छाया इस छाया तो उच्चे उठके जो उस प्रभू नल जुड़दा है वही महान है